Hello students, welcome back to my channel SUSHMITA SV। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मैं अपने चैनल SUSHMITA SV पे। तो क्लास 10 आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ two stories about flying का His first flight का Important Question answer। इसके पहले जो है मेरे चैनल पे ऑलरेडी His first flight का 5 क्वेश्चन ऑलरेडी मैंने अपलोड किया हुआ है। जिन्होंने अभी तक नहीं देखा है वो जल्दी से जाकर मेरे चैनल पे देख सकते हैं। एंड जो लोग भी अभी तक मेरे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, जिससे कि आप जो भी यहाँ पे स्टडी कर रहे हैं उसका पीडीएफ आपको आसानी से वहाँ से मिल जाए। ठीक है, तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जो भी मेरे चैनल पे नए आए हैं वो जल्दी से मेरे चैनल को Subscribe करें, लाइक करें अगर आपको पसंद आ रही है मेरे पढ़ाने का तरीका, एंड अपने दोस्तों के बीच ज़्यादा से ज़्यादा Share करें। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, when did the seagull get over his fear of flying over the sea? ये बहुत Important Question है आप लोगों के लिए। मतलब, अ, अगर हम कहें तो ये जो क्वेश्चन है और इसका जो आंसर है वो पूरे चैप्टर की समरी है। लाइक पूरे चैप्टर में क्या हुआ, एक यंग सीगल जो है वो क्या करता है, बहुत डरता है लाइक उड़ने के लिए। उसको ऐसा लगता है कि वो उड़ेगा तो वो गिर जाएगा, उसके जो पंख है उसको सपोर्ट नहीं करेंगे। लेकिन एटले-, एटलीस्ट लाइक लास्ट में वो क्या करता है, उड़ता है। तो आइए हम देखते हैं इसका आंसर, ठीक है, कि यंग सीगल किस तरीके से अपने डर से जो है ओवरकम करता है और उड़ता है। तो the young seagull was afraid of flying over the sea because he thought that he would da-, drown. His family decided to teach him a lesson. They left him untended. एक second. The mother tore at a piece of fish that lay her feet now and then in his front. Since the seagull was hungry too much, he was compelled to attempt his first flight in order to get food. He was successful. This is when he got over his fear flying over the sea. अब देखिए यहाँ पे क्या होता है कि जो यंग सीगल होता है वो आप लोगों को पता ही है कि वो बहुत ही ज़्यादा डरता है, ठीक है, उड़ने से, क्योंकि उसे ऐसा लगता है कि अगर वो उड़ेगा तो वो क्या करेगा, गिर जाएगा। उसको इस तरीके से लगता है कि अगर वो ही वुड ड्रॉन तो उसकी family, his family decided to teach him a lesson. उसकी फैमिली डिसाइड करती है कि उसको लेसन सिखाएँगे, हम उनको लेसन देंगे, उसको लेसन सिखाते हैं। क्या लेसन सिखाते हैं भाई, उसको क्या करते हैं, पूरे दिन उसको बिना खाने का छोड़ देते हैं लेज पे, ठीक है। They left him अनटेंडेड। तो वो उसको वहाँ पे क्या करते हैं, छोड़ देते हैं पूरे दिन लेज पे, क्योंकि वो उड़ता नहीं। तो उसके मम्मी पापा बोलते हैं जाओ तुम भूखे मरो या कुछ भी करो, अब यहीं पे रहो। और वो लोग क्या करते हैं, उसको छोड़ करके चले जाते हैं। उसके बाद उसकी मम्मी को थोड़ा क्या होता है, उसकी मम्मी को एक तरकीब सोचती, उसकी मम्मी सोचती कि कैसे मेरे इस बच्चे को मैं उड़ाऊँ। तो उसकी the mother tore at a piece of fish that lay her feet now and then in his front. उसकी मम्मी एक मछली का, अ, लाइक, अ, क्या करती है, खाना, लाइक उस मछली का एक टुकड़ा फिश लेकर उसके सामने जाती है। तो वो इतनी भूख में ज़्यादा, मतलब इतना ज़्यादा भूखा होता है, since the seagull was hungry too much, क्योंकि भाई उसको एक दिन से वहाँ पे छोड़ देते हैं तो वो कुछ भी नहीं खाता है, तो वो बहुत ज़्यादा भूखा होता है। और इसी मोटिवेशन, यही मोटिवेशन, उसका जो भूख वाला मोटिवेशन भूखा रहता है, तो वो काम करता है और वो भूख के मारे उसको क्या करना पड़ता है, कूदना पड़ता है। To attempt his first flight in order to get the food. Food खाना के लिए वो क्या करता है, लगाता है डाइव, वो कूद जाता है। ही वॉज सक्सेसफुल, और इससे ही वो क्या हो जाता है, सक्सेसफुल हो जाता है उड़ने में। तो सिंपल सा आंसर है कि द जो सीगल था वो बहुत ज़्यादा फ्लाई कर, मतलब उड़ने में डरता था और वो उसको ऐसा लगता था कि वो गिर जाएगा। तो उसके फैमिली ने डिसाइड किया कि उसको भाई अब सिखाते हैं, लेसन सिखाते हैं। तो वो क्या करते हैं, उसको छोड़ करके चले जाते हैं ताकि वो थोड़ा सा, अ, लाइक उसको ख़राब लगे, बुरा लगे कि नहीं मेरी मम्मी, मम्मी पापा फैमिली छोड़ के चली गई कि मैं अब बूढ़ूँ, और वो उसको खाना वाना बिना दिए वहाँ पे छोड़ देते हैं। लेकिन वो तो भी बेचारा बोंदू जैसा वहाँ बैठे रहता है, उसको इतना डर लगता है, जब भी वो उड़ने की कोशिश करता है उसको बहुत डर लगता है। तो उसकी मम्मी एक तरकीब सोचती है, वो फ़िश का टुकड़ा लेकर के आती है और वो बीच में ही रुक जाती है। और वो सीगल क्या करता है, बहुत ज़्यादा हंग्री होता है, तो वो क्या करता है, डाइव लगा देता है, भूख के मारे वो पागल हो जाता है और वो कूद जाता है। इससे ही वो अपना सक्सेसफुल हो जाता है उड़ने के लिए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, how did the seagull feel when his belly touched the green sea? तो सीगल का पेट, बेली जब टच होता है सी से तो वो कैसा फील करता है? तो when the seagull belly touch the green sea he was scared that he would sink. He tried to fly but could not. He was exhausted and weak due to hunger. तो जैसे ही सीगल का पेट टच होता है सी पे तो वो डर जाता है, उसे लगता है कि मैं डूब जाऊंगा, ठीक है, ग्रीन सी में टच होता है तो उसको डर, डर होता है कि वो डूब जाएगा। तो लेकिन वो तो एक बर्ड ठहरा और वो इसीलिए नहीं डूबता है। वो, वो क्या करता है, वो ना वो डूबता भी नहीं है और ना ही वो उड़ पाता है। ही ट्राइड टू फ्लाई, वो उड़ने की कोशिश करता है, but he could not, but वो उड़ नहीं पाता क्योंकि वो दो दिन से एक दिन से भूखा था तो बहुत ज़्यादा वीक रहता है, बट वो उड़ भी नहीं पाता है तो वो डूबता भी नहीं, क्योंकि वो बर्ड है, उसकी शरीर की रचना ही ऐसी बनाई गई है कि वो डूबेगा नहीं और वो पानी में फ्लॉट करता है। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है?
क्वेश्चन नंबर थ्री है, how did the young seagull and his family celebrate his first flight? उस यंग सीगल की फैमिली जो है कैसे सेलिब्रेट करती है यंग सीगल की First Flight और यंग सीगल? तो when the young seagull started flying and got over his fear, his family screamed around him out of joy. तो जब यंग सीगल जो है उड़ना स्टार्ट करता है तो उसकी फैमिली क्या हो जाती है, उसकी फैमिली बहुत ज़्यादा उसको प्रेज करती है और ची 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 गाती है। चिड़िया लोग कैसे कहते हैं, जैसे हम लोग हैं कि किसी को प्रेज करते हैं तो हम लोग तालियाँ बजाते हैं उसका, लेकिन चिड़िया लोग कैसे करेगी, तो वो लोग मुंह से आवाज़ निकालते हैं ची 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 गाकर, और उसके ही साथ उसको क्या करते हैं, dog fish. They praised him and offered him scraps of dog fish, और उसको क्या करते हैं, डॉग फिश खिलाते हैं छोटे छोटे पीसेस में तोड़कर। किसको? सीगल को, उसके फ्लाई उड़ने के लिए, उसके सक्सेसफुल अटेम्प्ट के लिए, क्योंकि बेचारा वो इतने दिन से तो उड़ता नहीं है, तब वो उड़ता है तो उसकी फैमिली बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है, उसके सामने ची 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 करके उसको प्रेस करती है और उसको डॉग फिश खिलाती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये जो भी क्वेश्चंस मैं आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ ना, ये सारे क्वेश्चंस आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप इन क्वेश्चन से ही बनाकर अगर कोई क्वेश्चन अगर अदर क्वेश्चंस पूछा जाए तो इन क्वेश्चन से बनाकर भी आप क्वेश्चंस लाइक क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं। देखते हैं next question, question number four, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। What trick the young seagull's mother play to make him fly from his ledge? तो जो यंग सीगल की जो मम्मी है वो क्या ट्रिक लाइक इस्तेमाल करती है कि अपने बेटे को, अपने बच्चे को उड़ाए वहाँ से, लेज से वो उड़ने लगे। तो ये देखते हैं answer. The young seagull mother was much worried about the young seagull who could not muster courage to fly alone along with his brother and sister. तो जो यंग सीगल की जो मम्मी होती है वो बहुत ज़्यादा वरीड होती है, बहुत ज़्यादा चिंतित होती है। किसके लिए? सीगल के लिए, वो जो सीगल था उसके लिए कि ये मेरा बच्चा क्यों नहीं उड़ता है। ठीक है, she played a trick to overcome his, uh, overcome this problem, और वो एक, uh, ट्रिक वो एक, uh, इस्तेमाल करती है जिससे, uh, उसका जो ब-, बच्चा है, वो जो सीगल है, वो ओवरकम कर जाए इस प्रॉब्लम से। She tore a piece of fish and fly towards young seagull, और वो एक, uh, फिश का एक टुकड़ा लेकर के आती है और उड़ती है यंग सीगल के आसपास। She reached close to him, वो उसके पास जाती है एंड हॉल्टेड। ठीक है, हॉल्टेड मीन्स क्या होता है, रुक जाती है वो, वो जाते जाते उड़ते उड़ते उसके पास जाते जाते halted just in front of him, उनके सामने जाके कुछ दूरी पे वो क्या करती है, रुक जाती है। ठीक है, The sight of food made him mad. और वो जो फूड देख करके वो जो यंग सीगल हो जाता है वो पागल हो जाता है, बिकॉज वो बहुत दिन से भूखा होता है ना। He dive to catch the food and fell down in the way to struggle and learn to fly. और वो क्या करता है, वो डाइव करता है फूड पे, वो फूड पे झपाटे मारने की कोशिश करता है कि वो उसको फूड मिल जाए, और वो डाइव कर जाता है और वो नीचे की तरफ डाउन की तरफ गिरने लगता है। और इस तरीके से वो लाइक स्ट्रगल में उड़ना क्या करता है, सीख जाता है। तो उसकी मम्मी क्या तरकीब सोचती है उसको इस प्रॉब्लम से बाहर निकालने के लिए, वो एक फ़िश का टुकड़ा ले जा कर के उसके फ्रंट मतलब उसके पास जाते जाते वो बीच में रुक जाती है। तो वो जैसे ही वो थोड़ी दूरी पे रुक जाती है, मतलब उनके बीच थोड़ा सा डिस्टेंस होता है, तो ये देख करके वो फ़िश का टुकड़ा देख करके सीगल इतना ज़्यादा भूखा होता है कि वो डाइव लगा देता है, कूद जाता है। और इस तरीके से वो कूदता है तो क्या हो जाता है, नीचे की तरफ जाने लगता है। और इसी तरीके से वो स्ट्रगल स्ट्रगल में धीरे धीरे वो अपने पंखों को उड़ाते हुए, फ्लैप करते हुए उड़ना सीख जाता है। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number five. Question number five है, what happened when the young seagull dived at the fish picked up by his mother. क्या होता है जब यंग सीगल जो है वो डाइव करता है फिश पे? अभी मैंने यही क्वेश्चन आगे में बताया कि वो मतलब किस तरीके से उसकी मम्मी जो है उसको इस प्रॉब्लम से बाहर निकालती, तो वो वहाँ पे डाइव करता है। तो क्या होता है जब यंग सीगल डाइव करता है फिश को पकड़ने के लिए? तो when the young seagull dive at the fish he fell to outwards downwards with a scream. तो जब यंग सीगल फिश पे डाइव लगाता है तो वो पहले पहाड़ी से बाहर आया और फिर नीचे को गिरने लग जाता है, किस चिल्लाते हुए, with a scream. A monstrous terror seized him and his heart heart stood still. ठीक है, तो उसको बहुत ज़्यादा क्या होता है, लाइक उसे बहुत डर लगता है और उसका दिल क्या होता है, हिज हार्ट स्टूड स्टिल, उसका हार्ट जो है वो रुक जाता है। Soon his wings spread outwards and he could feel the tips of his wing cutting through the air. जल्दी ही उसके पंख क्या होते हैं, खुलते हैं और तब उसे फील होता है कि मेरे पंख हवा को कट कर रहे हैं। देन वो फ्लैप करता है और वो उड़ने लगता है। तो पक्षियों, पक्षी मतलब अगर उसको भगवान ने पक्षी बनाया तो उसमें वो सारे गुण दिए हैं ना। हम जैसे इंसान हैं तो हम कुछ चीज़ करने में डरते ही नहीं, लेकिन हमारे में वो सारे चीज़ दे करके ऑलरेडी भगवान ने भेजा है। तो वो भी पक्षी है, तो उसकी जो पंख है जैसे ही वो हवा में लाइक आउ मतलब उसे डर लगता है लाइक वो गिर रहा है, लेकिन तभी उसके पंख क्या हो जाते, खुल जाते खुद ब खुद हवा में, और वो फील करने लगता है कि उसके पंख जो है हवा को कट कर रहे हैं, और इसी तरीके से वो उड़ना सीख जाता है। तो ये स्टोरी बहुत ही मज़ेदार स्टोरी है। मैंने इसका एक्सप्लेनेशन वीडियो भी ऑलरेडी मेरे चैनल पे अपलोड किया हुआ है, जिन्होंने अभी तक नहीं देखा है वो जल्दी से जाकर मेरे चैनल पे देख सकते हैं। तो नेक्स्ट क्लास में हम मिलेंगे द Black Aeroplane के क्वेश्चन आंसर्स लेकर के, ठीक है। अभी तक मैंने His first flight का Question answer आप लोगों को बताया है। जितना भी क्वेश्चंस मैंने कराया है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो इन क्वेश्चंस को बहुत ध्यान से कीजिए, अपने कॉपी में नोट कीजिए, अभी से नोट डाउन करते चलिए। नेक्स्ट क्लास में हम मिलेंगे द Black Aeroplane का Question answer के साथ, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। जिन्होंने नहीं किया है अभी तक सब्सक्राइब, जल्दी से सब्सक्राइब करें, मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए। Thank you students.